studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, बचपन से इस पंक्तियों को पढ़ते आए हैं और अपने दिल में कहीं ना कहीं इस पंक्ति पे हर एक भारतीय का विश्वास है। और वर्तमान में जो भारत की परिस्थितियां हैं उसको देखते हुए कहना गलत नहीं होगा कि हमारा टाइम, अपना टाइम आ चुका है। अपना से मेरा मतलब है हम भारतीयों का टाइम आ चुका है। जो सफलता की नई नई सीढ़ियां, नई नई उड़ानें भारत भर रहा है, दुनिया भर की निगाहें इस समय भारत के ऊपर है। चंद्रयान थ्री की सफलता की आप बात करो, सक्सेस स्टोरी की बात करो, जी ट्वेंटी को जिस तरीके से हम होस्ट कर रहे हैं, हर एक ग्लोबल लीडर, हर एक इस समय दुनिया का जो कोना है वो हमारे देश को एक अहमियत और एक प्राइमेसी, एक डोमिनेंस की जो हमारी पहचान है उसको स्वीकार कर रहा है। हो सकता है कि कुछ जो दुनिया के मुल्क हैं, खासकर हमारे पड़ोसी कई सारे मुल्क हो, इन सारी चीज़ों को देख के बहुत ही सुखद हालात में ना हो, कहीं किसी कोने में छुपे हों, दुखद परिस्थितियों का सामना कर रहे हो, पर उनके दुख का तो हम कुछ नहीं कर सकते, पर हाँ अपनी देश की सफलताओं पे ज़रूर हम एक गर्व को अपने सीने में रख करके चल सकते हैं। जी ट्वेंटी का अगर हम बात करते हैं, दुनिया भर की निगाहें इस समय हमारे देश पे हैं, अलग-अलग राष्ट्राध्यक्ष आए हैं और इन राष्ट्राध्यक्षों की मौजूदगी में जो जी ट्वेंटी नेशंस के जो लीडर्स हैं उन्होंने किस प्रकार से भारत के ट्राइबल्स के जलवे को देखा और उसको पहचाना, उसके ऊपर आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष सिंह और एंथ्रोपोलॉजी के special current affairs and things in news के सेगमेंट में हम आज आपसे डिस्कस करेंगे देश की 8.6% आबादी एज पर सेंसस 2011 कंप्राइज करने वाले हमारे ट्राइबल काउंटर पार्ट्स, जिनके बारे में जानना चाहे आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो ना कर रहे हो, आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। इनकी कल्चर, इनके जो हेरिटेज है, जो रिच फैसेट्स हैं, जो डायनेमिक्स है, वो इतनी ज़्यादा वाइब्रेंट है, इतनी ज़्यादा वाइड है कि इसको जाने बिना हम ये नहीं कह सकते कि ये जो महान देश हमारा है उसको हम जानते हैं। भगवत पुराण में आप जाकर के देखते हो या फिर आप विष्णु पुराण में जाकर के देखते हो, अलग-अलग तरीके से हमारे देश की सरहदों की समीक्षाएं की गई हैं। उत्तरस्य समुद्रस्य हिमाद्रस्य च दक्षिणम वर्षम तदनाम भारत भारतीयतर संतति। तो इस भारत की संस्कृति के अंदर में जो ट्राइबल्स का पॉपुलेशन है, उनके मैरिज के system, religious system, ritual system कितने विविध है, इसको आप समझते हो। तो कई बार जो एथनिक मूवमेंट्स होते हैं, कई बार जो इंसर्जेंसी आपको कई बार नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिल रही होती है, उसको भी बेहतर तरीके से आप एड्रेस कर लेते हो। एंथ्रोपोलॉजी यही कोशिश करता है, उसका मानना, उसका कार्य, उसका सेंटर, उसका ओरिएंटेशन ह्यूमन स्टडीज पे है और ट्राइबल भी उस ह्यूमन स्टडीज का पार्ट होते हैं। इन सारी चीजों के ऊपर आज हम डिटेल में बात करेंगे। जी ट्वेंटी के नेशंस किस तरीके से हमारी ट्राइबल रिचनेस और डाइवर्सिटी को सैल्यूट कर रहे हैं, उसकी बात को भी हम यहाँ पे एड्रेस करेंगे। पर उससे पहले आपके लिए जाना बहुत जरूरी है कि एंथ्रोपोलॉजी का ये जो ऑप्शनल है, पिछले सात एक आठ सालों से जिस तरीके से भारत चैंपियन बना हुआ है, उस तरीके से ये ऑप्शनल भी चैंपियन बना हुआ है।
एक एक साल में चार टॉपर्स टॉप टेन में दे रहा है। हंड्रेड की तो हम बाकी ऑप्शन की तरफ बात ही नहीं करते हैं, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी बाकी ऑप्शन बात करें, हमने टॉप टेन में चालीस चालीस परसेंट की रैंक दी है। चार साल में दो बार ऑल इंडिया रैंक एंथ्रोपोलॉजी की, बाकी ऑप्शनल के सपने की भी बात नहीं होती है ये। पांच साल के अंदर में टॉप टेन में आठ रैंक के, टॉप टेन में इनफैक्ट दो बार चार रैंक, और अगर आप इंक्लूजन सारे का देखते हो तो more than one and half dozen ranks आपको देखने को मिलती है। इकलौता मेजर ऑप्शनल जो कि टेन पॉइंट फाइव परसेंट का सक्सेस रेट रख रहा है, शॉर्टेस्ट है, स्वीटेस्ट है। अदर ऑप्शनल में जितना आप करंट अफेयर्स पढ़ने में टाइम इन्वेस्ट करते हो उतने में एंथ्रोपोलॉजी के सिलेबस को टेस्ट सीरीज के साथ आप कवर कर सकते हो। इसीलिए जो स्मार्ट एस्पिरेंट्स है, है ना, बाकी सारे लोग तो इंटरेस्ट लेवल को देख करके, हमने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन क्या किया उसको देख करके सब्जेक्ट में कूदते हैं, ये बिना देखे हुए कि UPSC की डिमांड आज स्मार्ट अप्रोच है। हार्ड वर्क वाले के लिए टाइम अब नहीं बचा है, और स्मार्ट अप्रोच के लिए सबसे बेस्ट सूटेड ये एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल ट्रेडिशनली माना जाता रहा है, खासकर पिछले कुछ सालों में, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस कंसाइज है, कंक्रीट है, शॉर्ट है, तो बहुत आसानी से आप कम समय में कर सकते हो। इसीलिए आईआईटी वाले जो ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हैं, एम्स, एएफएमसी, अलग अलग सेगमेंट से लोग आए, even humanities, zoology, botany, chemistry से छोड़ करके अपने सब्जेक्ट को, जिन्हें एंथ्रोपोलॉजी की महानता समझ में आ जाती है, वो यहाँ पे आ रहे होते हैं। ट्वेंटी एट सितंबर से स्ट्रेटेजिकली हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है। स्ट्रेटेजिकली क्यों? क्योंकि सत्रह सितंबर को वर्तमान प्रधानमंत्री साहब का जन्मदिन, पच्चीस को पूर्व प्रधानमंत्री साहब का जन्मदिन, दोनों के बीच में हमने अपने ऑप्शनल की स्टार्टिंग डेट को रख दिया है। यूएस लाइव का ये जो कोड आपके सामने आपको देखने को मिल रहा है, इसको आप यूज करते हो, है ना, तो आपको सभी studyiq के कोर्स बेस्ट डिस्काउंट जो भी उस समय अवेलेबल हो उस पर मिल जाते हैं। खास बात यह होती है कि unlike other course best discount के साथ यहाँ पे आपको ऑप्शनल की गाइडेंस भी, एक्सपर्टीज गाइडेंस जो है वो भी मिल रही होती है। कुछ मटेरियल चाहिए इस लेक्चर से जुड़े हुए या फिर कोई और डॉक्यूमेंट आपको चाहिए तो एंथ्रोपोलॉजी डिकोडेड नाम के हमारे चैनल पे है, anthropology decoded by Utkarsh Singh को टेलीग्राम पे सर्च कीजिए और उसको सब्सक्राइब करके फ्री मटेरियल, UPSC गाइडेंस और कई सारे रिसोर्सेज को आप अवेल कर सकते हो। चैनल ना मिले या फिर कुछ क्वेश्चन बच जाता है आपका तो उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर, अंडरस्कोर लगाना मत भूलिएगा, Utkarsh score underscore, Utkarsh Singh underscore here पे आप हमसे कम्युनिकेट कर सकते हो। आते हैं अब इस बात के ऊपर, स्टेटमेंट से लेकर के हिंदुस्तान टाइम्स और कई सारे न्यूज़पेपर्स में हमने ये सुर्खियां हाल फिलहाल में पढ़ी हैं that India is to showcase traditional tribal art at G twenty summit. तो जो अलग अलग देशों के राष्ट्राध्यक्ष आए हैं उनको हम अपनी ट्राइबल इनहेरिटेंस जो है, ट्राइबल हेरिटेज जो है, कल्चरल फेसेट जो है वो दिखा रहे हैं, है ना। और ये जिम्मा किसने लिया हुआ है? ट्राइफेड नाम की एक एजेंसी ने लिया हुआ है। आप आर्टिकल्स में पढ़ रहे हो किस तरीके से जो ट्राइब, ट्राइफेड यानी कि फुल फॉर्म क्या है, अगर आपसे कोई पूछे तो tribal cooperative marketing development federation of India limited है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी एमटीए के अंदर में कार्यरत है। उसने ये जिम्मा जिम्मा लिया है कि वो शोकेस करेगी दुनिया भर में, है ना, जी ट्वेंटी की समिट के प्लेटफॉर्म के तौर पे, जो भारत मंडपम का वहां पे पूरा आपको कंसेप्ट देखने को मिल रहा है, उसके तहत जो अलग अलग रिच आर्ट है, आर्टिफैक्ट्स है, पेंटिंग्स है, पॉटरी है and other components of tribal culture, उनको दर्शाएंगे। ठीक है, पद्मश्री विनर एक ट्राइबल कम्युनिटी से आते हुए हमारे सदस्य हैं जिन्होंने इस जिम्मे को पूरा अपने कंधों पर लिया हुआ है। बात करते हैं कि ये ट्राइफेड है क्या, है ना, क्योंकि UPSC के पर्सपेक्टिव से भी हमें कवरेज करनी है, तो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि ये ट्राइफेड को एज एन एजेंसी अगर आप देखते हो, फुल फॉर्म आपने जस्ट देखा, tribal cooperative marketing development federation of India limited, ये इसका पूरा नाम है। संस्थापित हुआ था ये लगभग 1987 में, यानी कि अगर आप कैलकुलेट करते हो तो 35 इयर्स पूरे हो चुके हैं इसको स्टैब्लिश हुए। 35 साल की थ्री एंड हाफ डेकेड्स की इसकी लॉन्ग जर्नी हो चुकी है। और यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स इसको रेगुलेट कर रही होती है, उसके अंदर में कार्यरत है। आपको हेड ऑफिस इसका न्यू दिल्ली में ऑफकोर्स देखने को मिलता है, प्लस इसके रीजनल ऑफिस देश में तेरह अलग अलग जगहों पे सिचुएटेड हैं। ऑब्जेक्टिव या मकसद क्या है इसका, तो आप नाम से ही पढ़ रहे हो कि कोऑपरेटिव मार्केटिंग डेवलपमेंट फेडरेशन है। तो ट्राइबल की जो रिचनेस है, जो सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का जिम्मा है, वो इनके सर पे है। वो किस तरीके से इनकी आर्ट आर्टिफैक्ट और वे ऑफ लिविंग, बहुत सारे प्रोड्यूस जो है इनके, उसको एक प्लेटफॉर्म देना, है ना, दुनिया तक उसको पहुंचाना, एक सेलिंग प्लेटफॉर्म देना कि लोग उसको देखें, उसको सराहें, उसको खरीदे और उससे इनका सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो कि marketing development of the tribal product, जिस तरीके से फ्लिपकार्ट पे बाकी जगहों पे देखते हो कि as a mediator, as an agency, as a आप बात करते हो मीडिएटर ही आप कह लो, किस तरीके से प्रोडक्ट जो अलग अलग कंपनियों के हैं उसको एक प्लेटफॉर्म दे रही है कि वो दुनिया भर में दिखे, है ना, विजिबिलिटी बढ़े और लोगों तक वो पहुंचे एक सिंगल स्क्रीन विंडो से। तो ट्राइफेड भी ट्राइबल कंपोनेंट्स के लिए, ट्राइबल आर्टिफैक्ट्स के लिए, ट्राइबल आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए वो प्लेटफॉर्म मुहैया करा रही है। मेटल क्राफ्ट हो, टेक्सटाइल हो, पॉटरी हो, पेंटिंग हो, कुछ भी हो, उसको वहां पे सेलिंग प्लेटफॉर्म दे करके इनके लिए इनकम का जनरेशन कर रही है। तो एज अ फैसिलिटेटर और सर्विस प्रोवाइडर रोल अपना यहाँ पे अदा कर रही है। अब यहाँ पे दिखाया क्या जा रहा है G20 लीडर्स को, उनको क्या क्या चीजें देखने को मिलेगी, है ना। तो कुछ बहुत सेलेक्टेड चीजों को जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ट्रेडिशनली, कल्चरली ट्राइबल्स के सोसाइटी के बीच में, उसको यहाँ पे शोकेस किया जा रहा है इस समिट के दौरान में। और सबसे पहले उसमें आपको देखने को मिलता है ये जो गोंड की पेंटिंग है, है ना, जीआई टैग के बारे में आपने आर्ट एंड कल्चर को, आर्ट एंड कल्चर के पोर्शन में पढ़ा होगा, तो इस गोंड पेंटिंग को जीआई टैग भी हासिल हो चुका है, जीआई टैग मिला हुआ है। सबसे पहले तो एक गोंड पेंटिंग जो मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलती है, और जो सौरा पेंटिंग्स हैं जो कि उड़ीसा के आर्टिशंस इसको बना रहे होते हैं, है ना, वो सब आपको देखने को मिलती है। ठीक है, apart from that you are seeing यहाँ पे क्या आपको देखने को मिल रहा है, apart from the Gond paintings, ये गोंड पेंटिंग आपकी है जिसको जीआई टैग भी मिला हुआ है। इसको छोड़ करके अगर आप बात करो तो यहाँ पे पश्मीना एंड अंगोरा जो शॉल्स हैं, है ना, जो कि हाई ऑल्टीट्यूड लेह लद्दाख के रीजन में, हिमाचल प्रदेश का जो रीजन है वहां पे कई बार आप देखते हो कि बौद्ध जो ट्राइब है और जो भूटिया ट्राइब्स हैं, है ना, उन्होंने वहां पे काफ़ी एफर्ट से उसको प्रोड्यूस किया होता है। तो इसका भी यहाँ पे शोकेसिंग को किया जाता है और यहाँ पे आप इसकी फोटोग्राफ्स को देख रहे हो किस तरीके से वो उसको पश्मीना शॉल की मेकिंग कर रहे हैं एक इंडिजिनस पॉपुलेशन के मेंबर, वो चीज़ आप वहाँ पर देख रहे हो, ठीक है। So this was one important thing. Apart from that what we see कि कोन्याक के बीच में, है ना, जो कोन्याक का ट्राइबल ग्रुप है उनके बीच में की जो ज्वेलरी बहुत ही पॉपुलर है अपनी कल्चरल रिचनेस के लिए, इसको भी वहां पे दिया। आप पूछो कोन्याक कौन है, तो कोन्याक एक नागा का सब एथनिक ग्रुप है। नागा की ट्राइब आप पढ़ते हो, नागालैंड में एसोसिएट जुड़ी हुई है, साथ ही साथ आप मणिपुर के हिस्से में देखते हो तो वहां पे भी हिल एरियाज में मिल जाती हैं। अभी मेते वर्सेस कुकीज़ का जो मामला सुन रहे थे, तो कुकीज़ के साथ नागास की पॉपुलेशन भी हिल एरिया ऑफ मणिपुर में आपको लोकेटेड देखती है, तो वहाँ पे कई एडजेसेंट जगहों पे ये ग्रुप आपको देखने को मिलते हैं, है ना। और इसके अंदर बहुत सारे सब ग्रुप्स हैं। एक तो यहाँ दिया हुआ है कोन्याक, इसको छोड़ के लोटा नागाज हैं, सेमा नागाज हैं, अंगामी नागाज हैं, रेंगमा नागाज हैं, है ना। बहुत सारी सब ग्रुप्स हैं यहाँ पे, एथनिक ग्रुप्स है, सब एथनिक ग्रुप्स। तो उसमें से जो कोन्याक नागाज हैं, they were also known as the head hunting Nagas. Head को उतार लेते थे एज अ ट्रॉफी कलेक्ट किया करते थे एनिमी ग्रुप्स में, है ना। इसके ऊपर में हमने एक वीडियो बनाया है, हमारी प्लेलिस्ट में इंक्लूडेड है हेड हंटिंग ट्राइबल पॉपुलेशन के ऊपर, और उसमें आप चाहते हो डिटेल में इसको देख सकते हो, क्यों करते थे, कैसे करते थे, ठीक है। तो इनके बीच में जो ज्वेलरीज है ये आपको देखने को मिल रही है, बेयर चेस्ट के ऊपर इंसान ने इस ज्वेलरी को यहाँ पे रखा हुआ है, तो इस तरीके की ज्वेलरी को भी वहां पे शोकेस किया जा रहा है, है ना। अपार्ट फ्रॉम दैट इस ज्वेलरी को अगर आप देखते हो यहाँ पे विमेन ने भी उसको वहां पे पहना हुआ है, तो आपको ये पर्टिकुलर ज्वेलरी काफी इंपॉर्टेंटली नागास के बीच में उनके कल्चर के हेरिटेज का पार्ट के रूप में देखने को मिल रही होती है। इसको छोड़ के और क्या दिखाया जा रहा है भाई G20 वाले लीडर्स को, है ना, उन्हें जो महेश्वरी सिल्क साड़ीज होती हैं जो मध्य प्रदेश में की जाती है अलग अलग ऑस्पिशियस फंक्शन के दौरान में, उसके साथ अगर आप ईरी या फिर मिलेनियम सिम को जोड़ते हो तो वहां पे और भी ज़्यादा जो बोडोस का ग्रुप है वो इस काम में लगा होता है, और भी ज़्यादा वहाँ पे इसमें स्पेशलिटी आपको देखने को मिल जाती है, है ना। तो इसकी भी आई बिलीव हमने कोई यहाँ पे फोटो को ऐड किया होगा, शायद अभी नहीं है, टुवर्ड्स द लेटर साइड आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो ढोकरा ज्वेलरीज हैं, these jewelleries are quite popular, है ना। ये मॉल्टन मेटल से बीड्स के और कलरफुल जो ग्लास पीसेस होते हैं इसको यूज करके along with some wooden balls क्या किया जाता है, बनाया जा रहा होता है, है ना। और इनके स्पेशलिटी होती है जो अलग अलग ट्राइब्स आपको इस पर्टिकुलर रीजन में देखने को मिल रही है, जो कि eastern India of West Bengal, Orissa, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, central India, इन जगहों पे लोकेटेड है। तो ये यहाँ पे एक डिटेल में हमने जूम करके यहाँ पे एक इमेज लगाई हुई है, and this lady is also wearing the same similar sort of jewellery जो कि धोकरा ज्वेलरी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इसको भी ट्राइफेड एक प्लेटफॉर्म पहुंचाता है और G20 के लीडर्स के आते ही यहाँ पे इसको भी जो शोकेस आइटम है उसमें रखा गया हुआ है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप देखते हो कि जो मीना ग्रुप है ना, राजस्थान में आपको मोस्टली देखने को मिलता है मीना ट्राइबल ग्रुप। कई सारे इस ग्रुप के मेंबर UPSC में भी सिलेक्शन को हासिल कर रहे हैं, I S P C S, sorry I S I P S की रैंक्स को वहाँ पे गेन कर रहे हैं। तो इनके बीच में जो अम्बाबारी क्राफ्ट है, है ना, मेटल अम्बाबारी क्राफ्ट, कई बार आपने देखा भी होगा, है ना, राजस्थान अगर जाते हो, जोधपुर जाते हो और भी कई सारे रीजन पे आप जाते हो तो इस तरीके की चीज़ों को देखा होगा आपने। वहाँ पे सेल आउट की जा रही होती है। फोर्ट्स में कई बार आप जाते हो, आमेर फोर्ट में जाते हो, है ना, नाहरगढ़ फोर्ट, कहीं भी जाते हो तो आपको रास्तों में या फिर उन फोर्ट के आसपास लोग इसको सेल करते हुए देखने को मिल जाता है। Lot of time indigenous peoples are also involve in this thing. तो इस तरीके के जो आर्टिफैक्ट है, आपको क्राफ्ट वर्क जो है वो भी यहाँ पे डिस्प्ले के तौर पे लगाया गया है। सो ऑल दिस थिंग जो कि हमारी रिचनेस को वहाँ पे दिखा रही है, हमारे जो सभ्यता है, कल्चरल रिचनेस है, वो सब वहाँ पे शोकेस की गई है। Apart from that certain natural products जैसे अराका, जो आप, आप देखते हो अराकू जो वैली की कॉफ़ी है, है ना, जो हनी कैश्यूज हैं, राइस स्पाइसेस हैं, lot of other things. Andhra Pradesh के रीजन में, गुजरात के रीजन में, छत्तीसगढ़, बहुत सारे ऐसे रिचनेस वाले आइटम है, नेचुरल प्रोडक्ट है जिनको ट्राइफेड ने एक प्लेटफॉर्म पहुंचाया था, उसको ये g20 summit के दौरान शोकेस कर रही है। यहाँ पे आप देख रहे हो किस तरीके से अराकू वैली की जो कॉफ़ी है, रिसेंटली आनंद महिंद्रा साहब ने भी कुछ समय पहले काफ़ी कहा था कि मुझे पसंद है काफ़ी ये प्रोडक्ट्स। तो ये जो विमेन है आपको देखने को मिल रहा है, इंडिजिनस वुमेन एक इमेज के साथ जो अराकू वैली की कॉफ़ी है वहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट जो आपने अब सारी वर्क आपको दिखाया था पहले, है ना, वो आपको यहाँ पे इमेज देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से ट्राइफेड ने g20 summit का along with ministry of tribal affairs एक सुनहरा जो अवसर था, है ना, इसको वहां पे यूटिलाइज किया एंड इसको यूटिलाइज करके they were able to provide a platform to showcase the diversity of tribal culture that comprises about 8.6% of the Indian population. तो आपको भी इन ट्राइबल्स के बारे में, चाहे आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो या नहीं, पता होना चाहिए। मैरिजेस इनकी हमारी सोसाइटी से या फिर किसी भी रिलीजन की जो सोसाइटी है उससे अलग होती है, रिचुअल्स अलग होते हैं, अलग रिलीजन में ये मानते हैं, नेचुरलिस्ट होते हैं, नेचुरलिज नेचुरलिज्म में बिलीव करते हैं, है ना, प्रकृति पूजक होते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आपको इनके बारे में जानने को मिलती है जब आप एंथ्रोपोलॉजी पढ़ते हो। और एंथ्रोपोलॉजी आप कैसे पढ़ सकते हो, जो हमारे बैचेस ट्वेंटी सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। यूएस लाइव का कोड करके आप तुरंत इसमें ज्वाइन इन कर सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट पे along with test series. Test series यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, बारह पेपर्स हैं, eight sectional, four full length, model answers के साथ, क्रक्स के साथ and lot of other study material, जिसके बाद आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं होती है, वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। तो if you are interested you can join in. Fifteen triple nine में यूएस लाइव का कोड जरूर लगाना याद रखें, है ना, पर्सनलाइज गाइडेंस और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए studyiq के हर एक कोर्स पे, P2I हो, ऑप्शनल हो, कहीं पे भी आप लगाते हो तो आपको मिल जाता है। जानकारी चाहिए एडमिशन एनरोलमेंट या फिर इस लेक्चर से रिगार्डिंग या कोई भी क्वेरी हो आपकी, तो उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर हेयर पे मुझसे पूछ सकते हो। मटेरियल के एंथ्रोपोलॉजी डिकोडेड बाय उत्कर्ष सिंह पे आप जा सकते हो। So this was all about how G twenty nations is seeing the dynamicity, the diversity of Indian tribal people. In the next lecture, we'll be discussing some more important highlighted topic that is in news. Till then, thank you. Have a nice day. Signing off.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।